हाय मेरा सर, हाय दर्द से फटा जा रहा है। हाय अल्लाह।
और आज क्या हुआ है? जब भी घर आओ तुम्हें कोई ना कोई मसला ही होता है।
और तुम्हें मेरी क्या परवाह है? हाय, तुम तो बाहर ही खुश रहते हो, घर आते हो तो सीधे मुँह बात नहीं करते हमसे।
भाई हम भी सारा दिन काम कर करके थक जाते हैं। घर आओ तो तुम्हारी सूरत इसी हालत में देखते हैं। कोई खाना वाना है कि नहीं?
खाना बना हुआ है, रोटी तंदूर से मंगा लो।
ला हौला वला कुव्वत। वो कहाँ है अरसलान? अरसलान! अरसलान बेटा कहाँ हो तुम?
आया बाबा। जी बाबा। बाबा मैं जरा कंप्यूटर पे काम कर रहा था, बताएँ आप।
अरसलान बेटा जा, दो चार रोटियाँ पकड़ ला तंदूर से।
मामा प्लीज घर पर ही बना लें, रोटी लेने के लिए बहुत दूर जाना पड़ेगा।
दूर क्यों जाना पड़ेगा भला, ये पास ही में तो हमारी मार्केट में तंदूर है।
वो तनूर, वो तनूर वाला तो बंद करके चला भी गया।
वो कहाँ चला गया?
अपने मुल्क वापस और कहाँ?
क्यों?
मामा वो कह रहा था कि वो अपने वतन वापस जा रहा है क्योंकि हुकूमत Pakistan ने यकम नवंबर 2023 से पहले पहले गैर कानूनी तारकीन वतन को Pakistan छोड़ने का कहा है, लिहाजा वो चला गया।
ये क्या बात हुई भला?
ये ठीक बात है। देखे ना भाई, दुनिया में कोई भी मुल्क किसी भी गैर मुल्की को गैर कानूनी तौर पर अपने मुल्क में रहने की इजाजत नहीं देता, तो हमारे मुल्क में कोई गैर कानूनी तौर पर कैसे रह सकता है?
जी बाबा बिल्कुल, किसी भी मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होना जुर्म तसव्वुर किया जाता है, तो Pakistan ने जो फैसला किया है बिल्कुल ठीक किया।
हाँ भाई, अगर कोई गैर मुल्की कानूनी तकाजे पूरे करके रहना चाहे तो भला रहता रहे।
हम्म, इस तरह तो बहुत से लोग होंगे जो छुप छुपा कर गैर कानूनी तौर पर यहाँ रह रहे होंगे।
हाँ हाँ जनाब, बेशुमार।
जी बाबा, रह भी गैर कानूनी रहे हैं और कारोबार भी गैर कानूनी कर रहे हैं। तो अब जनाब 31 अक्टूबर तक दिन तो रह गए बहुत कम।
तो इतने ज्यादा लोग वापस कैसे जाएँगे?
<laughs> जैसे आए थे वैसे ही वापस जाएँगे।
तो और क्या?